नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका फिर से एक बार SUPER MCK YouTube channel पे। दोस्तों आपको पता होगा कि आज से लगभग सात दिन पहले हम एक वीडियो बनाए थे और यहाँ पे देखिए वो वीडियो एक एक वीक लिखा हुआ है और यहाँ पे देखिए ये वीडियो जो बनाए थे उसमें बताए थे आपको कि beltron ज्वाइनिंग के लिए ईमेल अभियान रखा गया है और इस ईमेल अभियान को कंडक्ट करवाने के लिए राज्यस्तरीय डीईओ एकता मंच के द्वारा ये अभियान रखा गया था, जिसका कि हालांकि कुछ लोग विरोध भी किए और कुछ लोग सपोर्ट भी किए, लेकिन सपोर्ट करने वाले लोग ज़्यादा थे। दोस्तों जब हम इस ईमेल अभियान के लिए जागरूक करने के लिए आप लोगों के बीच एक वीडियो बनाए थे जिसमें सभी लोग सहयोग कीजिए और जो भी 8000 पंचायती राज का सीट खाली है उस पर ज्वाइनिंग जल्दी हो। तो यहाँ पे देखिए कुछ लोग विरोध भी किए हैं और ये जो कमेंट है आप यहाँ पे जब वीडियो पे जाइएगा तो आप ये भी ये कमेंट देख सकते हैं और अगर आप वीडियो नहीं देखें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के आप देख लीजिएगा। खैर जो भी हो, तो काफ़ी लोगों ने सपोर्ट भी किया था और उसके कारण जो है हमारा जो ईमेल अभियान रखा गया था वो सफल हुआ। तो जैसे ही वो ईमेल अभियान खत्म हुआ, कल होकर के कमेंट आने लगे कि क्या कुछ बात बना, क्या रिस्पॉन्स मिला। तो देखिए कोई भी अभियान होता है तो उसके जस्ट एक दिन बाद कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिलता है, तो उसका रिस्पॉन्स जो है आज लगभग सात दिन बाद यहाँ पे रिस्पॉन्स मिला है। और उस वीडियो में, ईमेल वाले वीडियो में आपको, ईमेल अभियान के वीडियो में आपको ये भी बताए थे कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो 8000 पंचायती राज विभाग है उसके बारे में जल्द से जल्द ज्वाइनिंग हो, तो उसी के रिगार्डिंग में आज का अपडेट आया हुआ है। तो चलिए चलते हैं सीधा अपडेट पे, वो अपडेट क्या है। दोस्तों अपडेट को आगे बताएं उसे थोड़ा सा पहले एक जानकारी देना है आपको कि देखिए अभी वेबसाइट पे आप देख रहे होंगे beltron के वेबसाइट पे, तो यहाँ पे देखिएगा एक वेबसाइट का एक नया लिंक यहाँ पे है। तो इस पे लिंक पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पे एक नोटिस जारी किया गया है टेंडर के रिलेटेड। तो ये नोटिस क्या है, किसके लिए है, इसके क्या फ़ायदे हैं, इसके बारे में आपको जो है वीडियो पाँच से छः दिन पहले ही आपको इसके बारे में बता दिए थे। और यहाँ पे जब अभी रिसेंटली में ये वेबसाइट पे आया हुआ है, तो यहाँ पे अगर आप मेरे चैनल पे जाइएगा तो इस आप इसका बारे में भी यहाँ पे आपको पहले ही यहाँ पे टेंडर के बारे में बता चुके हैं। अगर इस वीडियो को नहीं देखे हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है लिंक, वहाँ से जाकर इस वीडियो को आप देख लीजिएगा कि इससे क्या फ़ायदा होने वाला है, ये जो नया नोटिफिकेशन आया हुआ है। तो चलिए चलते हैं आज के अपडेट पे। और अपडेट के लिए यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो पेपर कटिंग लिए हैं हम यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए पेपर कटिंग है एक और पेपर कटिंग दो और उसके बाद भी और भी पेपर कटिंग है जो कि आप देख सकते हैं। और इसके बारे में सारा कुछ आपको हम डिटेल में बताने वाले हैं। तो चलिए ये ये हमारा जो पीडीएफ है, सबसे अच्छा पीडीएफ ये वाला, जो कि साफ साफ इसमें लिखा हुआ है, तो इसको पढ़ करके आपको बताते हैं, समझाते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है चुनाव के बाद आठ हज़ार सड़सठ कार्यपालक सहायक की होगी नियुक्ति। तो यहाँ पे कार्यपालक सहायक मतलब ये मत सोचेगा कि एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट के बारे में बोला जा रहा है स्पेशल। तो यहाँ पे देखिए beltron के द्वारा जो डाटा एंट्री ऑपरेटर है उनके बारे में बोला जा रहा है और हम ऐसा क्यों कर रहे हैं ये भी आपको पता चलेगा आगे। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा और नीचे आते हैं।
देखिए लिखा हुआ पंचायत चुनाव के बाद, यानी कि जब इलेक्शन खत्म हो जाएगा पंचायत चुनाव वाला, तो आठ हज़ार सड़सठ कार्यपालक सहायक की नियुक्ति की जाएगी। संविदा आधारित इस नियुक्ति को लेकर पंचायती राज विभाग प्रस्ताव तैयार कर रहा है और जैसे ही चुनाव खत्म होगा तो उसके बाद कैबिनेट से स्वीकृति ली जाएगी और उसके बाद नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। और ये नियुक्ति कहाँ से होगी, देखिए ये भी लिखा हुआ है कि विभाग से मिली जानकारी के अनुसार beltron के माध्यम से कार्यपालक सहायकों का चयन किया जाएगा। सभी आठ हज़ार सड़सठ ग्राम पंचायत में दो दो कार्यपालक सहायक के पदस्थापन को लेकर इसकी नियुक्ति का निर्णय लिया गया है। अभी एक एक कार्यपालक सहायक ग्राम पंचायत में कार्यरत है। जैसा कि आपको पता होगा कि अभी एक एक कार्यपालक सहायक जो है पहले से ज्वाइनिंग किए हुए हैं और उसमें दो दो करना है, तो यहाँ पे आठ हज़ार सड़सठ का फिर से ज्वाइनिंग होगा। और साथ ही साथ यहाँ पे लिखा हुआ है कि पंचायत में स्थापित आरटीपीएस काउंटर यानी कि लोक सेवा का अधिकार कानून को नियमित रूप से बेहतर रूप से संचालित करने के लिए और एक एक कार्यपालक की नियुक्ति की जानी है, तो यहाँ पे उसका भी होगा। अब यहाँ पे थोड़ा और नीचे आते हैं। यहाँ पे देखिए वर्तमान में करीब सात हज़ार सात सौ कार्यपालक सहायक कार्यरत हैं, जबकि पंचायत की संख्या आठ हज़ार सड़सठ है। इसको देखते हुए कार्यपालक सहायक को दो दो ग्राम पंचायत की कार्य दिया गया है, इसका जिम्मेदारी जो दिया गया है। और विभाग को जिलों को निर्देश दिया गया कि प्रतिदिन कम से कम ढाई घंटे अनिवार्य रूप से सभी पंचायत आरटीपीएस में आरटीपीएस काउंटर खुलेंगे। तो यहाँ पे ये कुछ खास नहीं है। तो यहाँ पे हमारा जो मेन अपडेट है यही कि जो आप लोग मेल किए थे तो मेल का यहाँ पे रिस्पॉन्स आया हुआ है और बहुत ही जल्द आठ हज़ार सड़सठ कैंडिडेट का ज्वाइनिंग होने वाला है। और जैसा कि आपको बता दें कि beltron का जो पैनल बचा हुआ है उसमें मात्र चौवालीस सौ के आसपास में कैंडिडेट बचे हुए हैं, जो कि beltron का पैनल का लिस्ट है उसमें से। और यहाँ पे बहाली होनी है आठ हज़ार सड़सठ, तो हो सकता है कि नई वैकेंसी आ जाए। फिलहाल इसका कोई अभी ऑफिशियल सूचना नहीं है कि नया वैकेंसी कब आएगा, नया वैकेंसी आएगा या फिर जो कार्यपालक सहायक पैनल में बचे हुए हैं नियोजित कार्यपालक सहायक, उनका एग्जाम ले करके beltron के लास्ट वाले पैनल में ऐड कर लिया जाएगा, या फिर ये भी हो सकता है। खैर जो भी होगा आपको हम अपडेट करते रहेंगे। और अंत में आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर आप लोग अभी तक मेरे ट्विटर अकाउंट को फॉलो नहीं किया है, इंस्टाग्राम को फॉलो नहीं किया है, तो वहाँ पे जाके फॉलो कर लीजिएगा, जिससे कि कोई भी अभियान होता है तो उसमें आप लोग को सपोर्ट करें, आप लोग भी हमारा सपोर्ट करें। दूसरा जो कटेंगे उसमें भी यही बात लिखा हुआ है और उसके बाद और भी है, तो यहाँ पे आपको दिखा दें कि ए, वही बात इसमें भी लिखा हुआ है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आपको अच्छे से पढ़ना है तो यहाँ पे हम वीडियो का पॉज कर देंगे और यहाँ पे आप लोग पढ़ लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।